नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत पाँच सौ इक्यावन रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास एवं 1500 रोड ओवरब्रिज अंडरपास का शिलान्यास उद्घाटन राष्ट्र को समर्पण कार्यक्रम के अवसर पर टाटा नगर रेलवे स्टेशन पर आयोजित समारोह में माननीय राज्यपाल श्री सीपी राधाकृष्णन ने माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रति आभार व्यक्त करते हुए कहा कि अमृत भारत स्टेशन योजना भारतीय रेलवे नेटवर्क की दक्षता और बुनियादी ढांचे के विकास की दिशा में व्यापक प्रतिबद्धता को दर्शाता है। उन्होंने कहा कि भारतीय रेलवे नेटवर्क विश्व स्तर पर सबसे बड़ी व सबसे विकसित प्रणालियों में से एक है, जो देश भर में लोगों एवं वस्तुओं के आवागमन की दिशा में एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करता है। राज्यपाल महोदय ने कहा कि माननीय प्रधानमंत्री जी के स्वच्छ भारत अभियान जैसे उल्लेखनीय पहलों से रेलवे स्टेशनों, प्लेटफार्मों, प्रतीक्षा क्षेत्रों और स्टेशन परिसरों की स्वच्छता और कार्यक्षमता में अहम सुधार हुए हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी झारखंड में रेलवे नेटवर्क विकसित करने के लिए प्रतिबद्ध है। झारखंड में टाटा नगर एवं अन्य रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास इसी दिशा में एक सार्थक कदम है। राज्यपाल महोदय ने कहा कि अमृत भारत स्टेशन योजना जैसी पहल विकसित भारत विकसित भारत एट द रेट दो हज़ार सैंतालीस की दिशा में एक महत्वपूर्ण प्रयास है। उन्होंने विकसित भारत के लिए अन्य योजनाओं यथा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, जल जीवन मिशन योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना इत्यादि की शुरुआत की है, जिससे लोगों को काफी सुविधा प्राप्त हो रही है। राज्यपाल महोदय ने इस अवसर पर South Eastern Railway High School Tata में आयोजित दो हज़ार सैंतालीस का विकसित भारत विकसित रेल विषय पर आयोजित विभिन्न प्रतियोगिताओं के सफल प्रतिभागियों को पुरस्कृत भी किया। इस कार्यक्रम के उपरांत राज्यपाल महोदय ने अन्नामृत इस कार्यक्रम के उपरांत राज्यपाल महोदय ने अन्ना अमृत फाउंडेशन में जाकर वहां की कार्य प्रणाली को देखा एवं वृक्षारोपण भी किया। अन्ना अमृत फाउंडेशन के द्वारा बच्चों को मिड डे मील उपलब्ध कराया जाता है।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।